Hello guys, welcome to our YouTube channel PROF.SHUBHAM TIWARI। हम आपको पढ़ा रहे थे matrices. इसके पहले आपको matrices कैसे जोड़ा जाता है और घटाया जाता है ये आपको अच्छे से बता भी चुके हैं और आप सीख चुके हैं। उस पर कुछ क्वेश्चन है, यानी हमारे एग्जाम में किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं और किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं वही हम सीख रहे हैं। आइए जो क्वेश्चन सॉल्व कर चुके थे उससे कुछ नए टाइप का एक और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो देखो आपको ये Addition and Subtraction आपको पढ़ा रहे थे, तो ये पहला क्वेश्चन आप पढ़ चुके थे, ये भी क्वेश्चन आप पढ़ चुके थे। इस क्वेश्चन को पढ़ना है, ये भी क्वेश्चन आसान सा क्वेश्चन है, बस आप जैसे अभी matrices को जोड़ना सीखे थे उसी के आधार पे है, लेकिन इसको कैसे फाइंड करें वही हम सीख जाएँ और आसानी से क्वेश्चन को फाइंड कर सकते हैं। तो देखो एक matrix ए लिखा हुआ है और इसमें दिया गया है ए इक्वल और बी इक्वल दूसरा matrix. इसका देखो ऑर्डर कितना है, थ्री इंटू थ्री का, यानी इसका ऑर्डर जो है वो थ्री इंटू थ्री का है, ये भी थ्री इंटू थ्री का है और एक सेकंड ये भी थ्री इंटू थ्री का है। इसके पहले हम टू इंटू टू ऑर्डर का matrix सॉल्व किए थे, अब हम थ्री इंटू थ्री का, और जिसमें कह रहा है कि फाइंड करना है A plus two B minus five I. I का मतलब आपको बताए थे, आई यहाँ पर लिखा I is the identity matrix of order three, यानी जो आई होगा वो आइडेंटिटी matrix होगा। तो आइडेंटिटी matrix आप पीछे बता भी चुके थे, उसमें हमने आपको बताया था, ये आपके लिए सबसे ज़्यादा जरूरी है, तो आप समझ भी चुके होंगे। तो आई का मतलब यहाँ पे आई की वैल्यू नहीं दी गई। चलिए सबसे पहले ए की वैल्यू पुट करते हैं। अगर ए की वैल्यू पुट करोगे तो देखो कितना आ जाएगा। ए की वैल्यू पुट करने पर टू फोर वन हो गया, और फिर जीरो वन और टू हो जाएगा, फिर थ्री टू वन हो गया, फिर प्लस टू बी है तो बी की वैल्यू पुट करो, जब बी की वैल्यू पुट करेंगे वन फोर वन हो जाएगा और टू जीरो टू होगा, फिर टू वन थ्री हो गया, फिर लिखा हुआ माइनस फाइव, तो माइनस फाइव आई लिखा हुआ, आई का मतलब आइडेंटिटी matrix जिसमें कहा गया ये ऑर्डर थ्री है, तो ऑर्डर थ्री का मतलब जिसमें तीन रो हो और थ्री कॉलम हो, तो सेम ऐसे लिख देंगे। तो इसकी जो वैल्यू होती है यहाँ पर वन लिख दीजिए, यानी जो इसके डायगोनल होते हैं उसमें एक होगा और हर जगह कितना होगा, जीरो होगा। तो देखो आपको पीछे बता चुके थे कि अगर I three की बात किया जाए थ्री इंटू थ्री का, तो ये हो गया। देखो डायगोनल में हमेशा एक रखिएगा और अदर एलिमेंट को हमेशा जीरो कर दीजिएगा, तो I three का होगा या आई का, तो आई जिसमें ऑर्डर थ्री होगा। क्यों हम थ्री लेंगे, क्योंकि आपको बताया था इसके पहले कि अगर कोई matrix ऐड किया जाता है तो सेम ऑर्डर में होने चाहिए। तो देखो ये भी थ्री कॉलम है और थ्री रो, इसलिए ये भी सेम है, ये भी सेम है और ये भी, तीनों सेम है। अब आपको इनको दोनों को ऐड करना है, तीनों को, तो तीनों को ऐड कर देते हैं।
तो एक चीज़ बताए थे, अगर कोई नंबर लिखा गया है बाहर तो पूरे से गुणा हो जाता है, और यहाँ पे कोई नंबर नहीं है तो इसको जैसे कि तैसे नोट कर दीजिए। ये हो जाएगा two four one zero one two हो जाएगा, थ्री टू वन हो जाएगा। फिर प्लस टू है तो पहले टू से पूरे एलिमेंट में, यानी इस matrices है इसमें जितने नंबर्स लिखेगा उसमें सभी नंबर से मल्टीप्लाई कराए। टू से वन मल्टीप्लाई टू हो जाएगा, टू फोर जा एट हो जाएगा, टू से वन मल्टी टू हो जाएगा, टू से टू में मल्टीप्लाई कराओगे तो फोर हो जाएगा, और जीरो मल्टीप्लाई कराएंगे जीरो होगा, और टू में मल्टीप्लाई कराएंगे फोर हो जाएगा, टू से टू में टू टू जा फोर होगा, और वन मल्टीप्लाई करेंगे टू हो जाएगा, और टू थ्री जा कितना सिक्स हो गया। फिर ये हो गया माइनस। अब फाइव से मल्टीप्लाई कराइए, जब फाइव से मल्टीप्लाई कराएंगे तो देखो इसके डायगोनल में कितना वन वन है और अदर एलिमेंट से मल्टीप्लाई करने पे जीरो हो जाएगा, तो इसलिए फाइव जीरो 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 और फाइव से वन मल्टीप्लाई कराएंगे five zero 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 five हो जाएगा। अब सेम वही प्रोसेस है, सबको एक matrices में इसको क्या कर दीजिए, जोड़ दीजिए। तो जोड़ देते हैं, यहाँ पे टू हो जाएगा, फिर देखो प्लस टू हो गया, फिर इस पे बढ़े यहाँ पे तो माइनस फाइव होगा। आगे देखिए फोर है सेकंड पे, फोर प्लस एट और ये माइनस कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। फिर लास्ट में देखो यहाँ पे वन है और ये प्लस टू होगा और माइनस जीरो हो जाएगा। फिर यहाँ पे आते हैं तो ये जीरो हो गया, यहाँ पर कितना है प्लस फोर है और यहाँ पे देखिए कितना माइनस जीरो हो जाएगा। फिर आगे बढ़िए, इस पे वन है तो ये वन हो जाएगा, फिर प्लस जीरो होगा और यहाँ पर कितना ये माइनस होगा तो ये माइनस फाइव हो जाएगा। फिर थर्ड पे आइए, यानी ए टू थ्री पे, तो यहाँ पर टू है तो टू लिखेंगे, यहाँ पर प्लस फोर हो जाएगा और माइनस जीरो होगा। तीसरे रो में आइए तो यहाँ पर तीन है और यहाँ पर कितना ये प्लस है इसलिए प्लस फोर हो जाएगा। फिर इसके बाद देखिए यहाँ पर माइनस जीरो होगा। और इस पे आते हैं थर्ड रो में, यानी सेकंड कॉलम में आते हैं तो सेकंड कॉलम में यहाँ पे टू है, यहाँ पे प्लस टू हो जाएगा और यहाँ पे देखो कितना माइनस जीरो। फिर लास्ट में आइए वन हो गया, यहाँ पर प्लस सिक्स हो जाएगा और यहाँ पे माइनस फाइव। ये matrix अब सबको ऐड कर दीजिए और जो सब्ट्रैक्ट करना है उसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे, बस लास्ट आंसर हो जाएगा। देखो टू और टू ऐड करोगे फोर और फाइव में से फोर घटा देंगे तो माइनस वन आ जाएगा और फोर में से जीरो घटाओगे फोर होगा और तीन और चार जोड़ दोगे सात हो जाएगा। फिर इसमें ऐड करेंगे तो आठ चार कितना बारह होगा और एक है ये माइनस फाइव है तो माइनस फाइव में से एक घटाएंगे तो माइनस फोर हो जाएगा और टू टू ऐड करेंगे तो ये भी फोर हो जाएगा, जीरो घटाओगे और वन और टू ऐड करोगे तो ये थ्री हो जाएगा और टू और फोर सिक्स हो जाएगा और सिक्स एक सेवन और सेवन में से फाइव घटाएंगे टू हो जाएगा। ये इसका आंसर होगा जो हमें कह रहा था, आसानी से हमने ऐसे फाइंड कर लिया। तो अभी पीछे आपको बताए थे कि कैसे इसको फाइंड करते हैं।
कि यहाँ पर कोई वैल्यू लिखी गई हो तो कोई matrices कैसे ऐड किया जाता है वो पीछे आप सीख चुके हो। तो दोनों का ऑर्डर सेम होना चाहिए, ऑर्डर सेम है, जो वैल्यू जिस प्लेस पे यानी matrices में देखेंगे जहाँ जो वैल्यू जिस स्थान पे है उसी के साथ ऐड कर दीजिए, और अगर घटाना तो घटा दीजिए। इसके बाद जो होगा आपको लास्ट आंसर प्राप्त हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। फिर अगला क्वेश्चन सेम ऐसे है, बहुत ज़्यादा अंतर नहीं, ये ऑर्डर भी देखो इनका सेम है, ऑर्डर हम लिख देते हैं क्योंकि इसके पहले आपने टू इंटू टू का ऑर्डर पढ़ा था, थ्री इंटू थ्री का ऑर्डर पढ़ चुके हैं, तो कोई एक नया ऑर्डर पढ़ते हैं। देखो एक और एक दो, दो रो है, कॉलम कितना एक दो तीन, तीन कॉलम है। इसमें फिर आते हैं, इसमें भी देखो एक और दो, दो रो हो गया, कॉलम कितना है तीन कॉलम है। इसमें भी आते हैं तो देखो दो रो है और कितना कॉलम है तीन कॉलम है, इसलिए ऑर्डर सबका सेम है। तो आपको कह रहा प्रूव that, इसको प्रूव करना है, यानी लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड आपको बराबर दिखाना है। तो जैसे पीछे किए थे सेम वही चीज़ करना है, बस यहाँ पर कुछ नंबर है मल्टीप्लाई करके उसको करते हैं। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हम लेफ्ट हैंड साइड ले लेते हैं, एल एच एस। तो लिखा हुआ है two A plus three B और माइनस फोर सी, इतना लिखा गया है। तो वैल्यू पुट करो, टू ए की वैल्यू कितना है, यहाँ पर लिखा वन फोर थ्री हो जाएगा, टू माइनस फाइव और वन हो जाएगा। इसके बाद प्लस है तो प्लस लगाइए, फिर थ्री बी की वैल्यू है तो बी की वैल्यू पुट करो, वन थ्री वन होगा, माइनस वन जीरो टू हो जाएगा। फिर माइनस है तो माइनस लगाइए, फिर फोर, और इसके बाद सी है तो सी की वैल्यू पुट करिए, टू थ्री फाइव होगा और फोर वन और टू हो जाएगा। अब आप देखिए, सबसे पहले आपको बताए थे कोई भी नंबर अगर बाहर लिखा हुआ है तो matrices के अंदर जितनी संख्या होगी सभी नंबर से आप गुणा करा दीजिए। तो चलिए इसको गुणा कराइए टू से, टू से वन मल्टीप्लाई करें टू हो जाएगा, टू फोर जा एट हो जाएगा, टू थ्री जा सिक्स होगा, फिर टू से टू में मल्टीप्लाई फोर हो जाएगा, टू फाइव जा माइनस टेन हो जाएगा और टू वन जा टू हो जाएगा। फिर आगे थ्री से मल्टीप्लाई कराइए इसमें, जब थ्री से मल्टीप्लाई थ्री से थ्री हो जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन और थ्री से वन मल्टीप्लाई करें थ्री हो जाएगा, थ्री से माइनस वन में मल्टीप्लाई कराएंगे माइनस थ्री हो जाए, जीरो मल्टीप्लाई कराने जीरो होगा, थ्री टू जा सिक्स होगा। फिर माइनस है तो माइनस अगर इससे फोर से माइनस से चाहो तो माइनस से मल्टीप्लाई करा सकते हो, यानी माइनस फोर से भी या फोर से ही मल्टीप्लाई करा दोगे तब भी कोई दिक्कत नहीं। फोर से टू मल्टीप्लाई फोर टू जा एट हो जाएगा, फोर थ्री जा ट्वेल्व होगा और फोर से फाइव मल्टीप्लाई कराएंगे तो ट्वेंटी हो जाएगा, फोर फोर जा सिक्सटीन और फोर से वन मल्टीप्लाई करें फोर हो जाएगा, फोर टू जा एट, ये इतना आ गया। तो इसके पहले हम थोड़ा सा लिखते थे, आपकी शॉर्ट में सॉल्व कर लेते हैं। बस आप एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, जो वैल्यू जिस प्लेस पे उसी के साथ अगर ऐड करना तो ऐड कर दीजिए, सब्ट्रैक्ट करना हो तो सब्ट्रैक्ट कर दीजिए। चलिए एक लाइन में इसको कर लेते हैं, यहाँ पर टू है और इसके पहले प्लस है तो इसको जोड़ दिए, दो और तीन जोड़ोगे पाँच हो जाएगा और पाँच यहाँ आठ हो जाएगा, तो घटा देंगे कितना, आठ में से पाँच घटाएंगे तो माइनस तीन हो जाएगा। फिर आगे देखिए यहाँ पर एट है, फिर ये है नौ आठ कितना, सत्रह हो गया, और सत्रह में से अगर बारह घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, बारह पाँच सत्रह होता है, तो ये हो जाएगा फाइव, और ये सिक्स है और यहाँ पर थ्री है, तो सिक्स थ्री और जोड़ोगे नाइन हो जाएगा और माइनस ट्वेंटी हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर है तो माइनस, तो बीस में से अगर हम नौ घटाएंगे तो माइनस ग्यारह हो जाएगा। और लास्ट देखिए ये वाला फिर फोर है और इसको ऐड करिए, तो ऐड करने पे ये प्लस माइनस का मल्टीप्लिकेशन माइनस होगा, तो चार में से तीन घटाएंगे तो एक आ जाएगा, और एक आ जाएगा, फिर यहाँ पर सोलह, तो माइनस सोलह होगा, तो सोलह में से एक घटा देंगे तो माइनस पंद्रह आ जाएगा। और फिर देखिए माइनस टेन है और जीरो जोड़ोगे तो माइनस टेन होगा, और ये माइनस फोर, माइनस टेन और माइनस फोर को जोड़ेंगे तो माइनस फोर्टीन हो जाएगा। ये टू है यहाँ पे, और ये टू और सिक्स, सिक्स और टू ऐड करेंगे तो एट हो जाएगा, और ये माइनस एट हो जाएगा, तो ये जीरो हो जाएगा। तो हम ऐसे डायरेक्ट कर सकते हैं शॉर्ट में भी, अगर आपको कैलकुलेशन अच्छा है तो आप ऐसे शॉर्ट में कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं कि आप बार बार ऐसे पूरा लिख के तो आप करिए, इससे आपको समय भी बच जाएगा और आसानी से क्वेश्चन सॉल्व कर लोगे। तो आपको देखो यहाँ पे ये कितना है लेफ्ट हैंड साइड, क्योंकि हमें क्या करना है, ये प्रूव करना है, ये प्रूव करना था तो इनको ऐसे हमने प्रूव कर दिया। और देखो राइट साइड में भी ऐसे कह रहा है तो इसको भी प्रूव कर दें। और इसमें जो ये कह रहा था जोड़ने के लिए, अगर हम मेन रूल से चले तो ऐसे भी कर सकते हैं, अगर आपको ऐसे समझ में आए तो ऐसे कर दीजिए। एक दूसरा है इसको, फिर चलिए पहले राइट साइड को सॉल्व कर लेते हैं। अगर आर एच एस ले लेते हैं तो कितना हो जाएगा, आर एच एस लिखा हुआ है two A plus three B minus four C, three B minus four C इतना लिखा गया है। अब इसमें सबकी वैल्यू पुट करिए, अगर वैल्यू पुट करते हैं ए की वैल्यू, इस क्वेश्चन को यहाँ ले आते हैं ताकि आसानी से हमें दिखाई दे। अब देखो ए की वैल्यू पुट करिए, जब ए की वैल्यू पुट करें टू, ए की वैल्यू कितना है वन फोर थ्री हो जाएगा, टू माइनस फाइव और वन हो जाएगा। फिर प्लस लिखा हुआ है थ्री बी, तो बी की वैल्यू पुट करेंगे तो बी की वैल्यू जब पुट करोगे तो कितना है one three one minus one zero two हो जाएगा। फिर माइनस फोर सी, तो माइनस फोर सी की वैल्यू पुट करेंगे टू थ्री फाइव हो जाएगा और फोर वन और टू हो जाएगा। देखो इनको ऐड करना है तो इसमें एक चीज़ ब्रैकेट लगा हुआ है, ये इस वाले को पहले हम सॉल्व कर लेते हैं ताकि आसान बन जाए। तो दो दो को कह रहा है सॉल्व करने के लिए, तो पहले लास्ट दोनों को सॉल्व कर लीजिए। तो इसको सॉल्व करने से पहले ये नंबर आगे लिखा हो तो पहले इनको गुणा कराना, नहीं गलत हो जाएगा। टू से वन मल्टीप्लाई कराएंगे टू हो जाएगा, टू से फोर एट हो जाएगा और ये सिक्स होगा, टू टू जा फोर माइनस टेन और ये टू हो जाएगा। फिर प्लस थ्री से मल्टीप्लाई कराइए पूरे मैट्रिक्स जितना एलिमेंट matrix के अंदर है, तो थ्री से वन थ्री हो जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन और थ्री वन जा थ्री हो जाएगा।
और माइनस ये कितना हो जाए थ्री हो जाएगा, तीन शून्य शून्य, तीन दूनी छः हो जाएगा। आगे देखिए माइनस फोर, तो फोर से मल्टीप्लाई कराएंगे, चार दूनी आठ होगा और चार तीन बारह होगा, चार पंचे बीस हो गया, चार चौक सोलह, चार इक्के चार, चार दूनी आठ। तो एक चीज़ हमने कहा गया कि three B minus four C, तो पहले इन दोनों को क्या कर दीजिए, घटा दीजिए और इसको जैसे वैसे छोड़ दीजिए पहला वाला। तो ये टू एट और सिक्स होगा, फोर माइनस टेन और ये टू हो जाएगा। फिर प्लस डायरेक्ट इसको घटा दीजिए जैसे अभी हमने बताया था, ये माइनस ध्यान दीजिएगा थ्री और ये हो जाएगा आठ, तो आठ में से तीन घटाएंगे तो माइनस पाँच हो जाएगा। और फिर इसके बाद यहाँ पर नाइन है तो इसे बारह में से नौ घटाएंगे तो ये माइनस तीन हो जाएगा और ये हो जाएगा माइनस बीस, बीस में से तीन घटाओगे तो माइनस सत्रह हो जाएगा। और ये माइनस है और यहाँ पर ये माइनस सोलह हो जाएगा, तो सोलह तीन कितना माइनस उन्नीस हो जाएगा। फिर इसके बाद माइनस फोर है तो ये हो जाएगा जीरो और माइनस मल्टीप्लाई माइनस फोर हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। और यहाँ पर कितना आठ है तो आठ में से सिक्स घटाएंगे तो माइनस टू हो जाएगा। अब आप क्या करिए, इतना आ चुका, अब दोनों को क्या करना है, ऐड करना है। तो ऐड करने के लिए हम ऐड कर देते हैं, सिंपल सा प्लस है तो प्लस होने के साथ इन दोनों को क्या कर दीजिए, ऐड कर दीजिए। तो चलिए ऐड कर देते हैं, बस ध्यान दीजिएगा प्लस माइनस होगा तो हमेशा क्या होगा, घट जाएगा। तो देखो ये माइनस फाइव ये टू है, तो माइनस फाइव में से टू घटा देंगे तो ये माइनस तीन हो जाएगा। और यहाँ पर तीन है, आठ में से तीन घटाएंगे तो ये पाँच आ जाएगा, और सिक्स है और सत्रह में से छः घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस ग्यारह हो गया। यहाँ उन्नीस है, उन्नीस में से चार घटाएंगे तो माइनस पंद्रह हो जाएगा, और दस है, दस चार कितना हो जाएगा, माइनस चौदह, और दो में से दो घटाएंगे जीरो। तो इतना आ चुका। अब आप देख लो ये क्या राइट हैंड साइड था और लेफ्ट हैंड साइड क्या दोनों सेम था, क्योंकि दोनों वैल्यू सेम होनी चाहिए। ये चीज़ हमें दिखाना था, अभी थोड़ा छोटा करके दिखा देते हैं। माइनस थ्री है, फाइव है, minus eleven, minus fifteen, minus four, fourteen और जीरो है, तो दोनों वैल्यू सेम है। ये चीज़ इसमें दिखाना कि दोनों पक्ष क्या है, आप लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड आपस में बराबर है, तो हमने दोनों को सॉल्व कर लिया और दोनों को बराबर दिखा दिया। तो बस ये चीज़ हमें प्रूव्ड करना था। अब थोड़ा सा जूम कर देते हैं जिसमें आप स्क्रीनशॉट ले लो। तो आपको समझ में आ चुका होगा कि कोई matrix अगर लिखा गया हो तो उसको कैसे हम ऐड करते हैं और सब्ट्रैक्ट कैसे करते हैं। बस इसमें यही चीज़ आपको सीखना है कि कैसे ऐड करेंगे और कैसे सब्ट्रैक्ट करेंगे, और चाहे जैसा क्वेश्चन हो आप आसानी से सॉल्व कर लेंगे। अगर कोई नंबर याद रखिएगा, अगर matrices के बाहर कोई नंबर दिया गया है तो हमेशा उससे क्या करिएगा, मल्टीप्लाई करा के तभी ऐड करिएगा। अगर आपने कभी ऐसा कर दिया, जैसे अभी हम दिखाते हैं आपको, इस तरह अगर मिला आपने पहले से, जैसे ये टू है और ये थ्री है, इन दोनों नंबर को छोड़कर आपने डायरेक्ट इसको घटा दिया, जोड़ दिया, तो हमेशा आंसर गलत हो जाएगा। बस ये ध्यान दीजिएगा, पहले नंबर को आप दोनों को नंबर को जो नंबर बाहर हो matrices के अंदर जितने नंबर दिए सब नंबर से मल्टीप्लाई करा दीजिए। इसके बाद जो आए उसको ऐड कर दीजिए, अगर घटाना तो उसको घटा दीजिए। चलिए एक क्वेश्चन और सॉल्व कर लेते हैं।
इसी पर ये भी आसान सा क्वेश्चन है, लेकिन इस टाइप का क्वेश्चन आपको मिल जाएगा तो नहीं सॉल्व कर पाओगे, बस हम थोड़ा सा टाइम लगेगा सॉल्व करने में, सीख लीजिए। लिखा हुआ ए matrix, ये लिखा हुआ find a matrix of x, यानी एक्स की वैल्यू फाइंड करना है सच that जिसमें दिया गया है टू ए और माई plus three x equal zero लिखा हुआ है। करा हुआ है zero is the null matrix of the order two, यानी जीरो जो है वो जीरो matrix या नल matrix. तो नल matrix आपको बताए थे ऐसा matrix जिसमें ऑल एलिमेंट क्या हो, जीरो हो। जब सभी एलिमेंट जीरो होंगे तो उसे नल matrix, तो उसकी हमें बहुत ज़्यादा आवश्यकता नहीं पड़ेगी क्योंकि हम ऐसे मेथड को सॉल्व कर रहे हैं जिसमें हमें ज़्यादा आवश्यकता ना पड़े। तो हमें कहा गया एक्स की वैल्यू फाइंड करना है, तो एक्स की वैल्यू फाइंड करने के लिए तो जिस वैल्यू फाइंड करना है उसको लेफ्ट साइड रखो, तो ये हो जाएगा थ्री एक्स, और इसको राइट साइड ले जाएंगे तो ये कितना हो जाएगा जीरो माइनस टू ए। अगर जीरो में से माइनस है तो जीरो सब कोई प्रभाव पड़ेगा नहीं, तो इसको लिख सकते हैं माइनस टू ए। अगर x की वैल्यू फाइंड करना है तो देखो minus two by three a हो जाएगा। अब a की वैल्यू जो है वो पुट कर दीजिए। जब a की वैल्यू आप पुट करोगे, यहाँ पर लिखा गया है, तो देखिए x equal कितना होगा, माइनस टू बाई थ्री हो जाएगा। A की वैल्यू है two seven minus three four. अब हमें ये फाइंड करना था ये x की वैल्यू, तो आपको बताया थे अभी पीछे, अगर कोई matrix मिल गया है तो उसके बाहर जो कोई भी नंबर है तो वो इसमें matrix में मल्टीप्लाई कर ऑल नंबर से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो इसको मल्टीप्लाई करा देंगे। तो एक्स इक्वल लिख सकते हैं two into minus two by three, seven into minus two by three हो जाएगा, और minus three into minus two by three होगा, और four into minus two by three. अगर जो कट रहे हैं उसको काट दीजिए, और नहीं कट रहे हैं तो ऐसे मल्टीप्लाई करा के लिख दीजिए। ये थ्री से थ्री कट जाएगा और इसको मल्टीप्लाई कर माइनस फोर बाई थ्री हो जाएगा, और इसको मल्टीप्लाई टू से माइनस यानी माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और प्लस टू हो गया, सात दूनी चौदह माइनस फोर्टीन और बाई थ्री हो जाएगा, और इसको मल्टी अंश से मल्टीप्लाई होगा न्यूमरेटर से, फोर टू जाए eight minus eight by three, ये इसका आंसर हो जाएगा जो हमें आसानी से, तो वही हमने कहा ये आसान क्वेश्चन है, लेकिन आपको पेपर मिल जाए तो नहीं सॉल्व कर पाओगे, तो ऐसे क्वेश्चन आपको कभी matrix मिले तो आसानी से आप सॉल्व कर सकते हो। इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए। ऐसे सेम क्वेश्चन है, लिखा हुआ है कि ए इक्वल दिया गया एक matrix, ये ऑर्डर थ्री इंटू थ्री का है, find the matrix of x, यानी matrix एक्स फाइंड करना है सच that लिखा गया है, इसको आप सॉल्व कर लीजिएगा, बस आपके लिए हम क्वेश्चन लिख के समझा रहे हैं। ये थ्री आई और माइनस टू एक्स, बराबर जीरो, जिसमें x की वैल्यू फाइंड करना है। तो और कह रहा है zero is a null matrix, यानी जीरो यहाँ पर लिखा हुआ ये नल matrix है, और I is the identity matrix of order three, यानी आई जो है वो थ्री ऑर्डर में प्रयोग। आई की वैल्यू आपको हमेशा याद रहे, अगर ऑर्डर थ्री दिया गया है तो इनका one zero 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 one zero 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 one ये हो जाएगा, यानी ये कितना है थ्री इंटू थ्री का matrix है। हमेशा ऑर्डर थ्री लिखा हुआ है तो आपको डायगोनल है वो हमेशा एक होगा और अदर एलिमेंट कितने होंगे जीरो हो जाएंगे। अब इसमें x की वैल्यू फाइंड करना है तो देखो यहाँ पर लिखा हुआ है माइनस टू एक्स, इसको राइट साइड लेके चले जाओ, टू ए और प्लस थ्री आई बराबर ये लिख सकते हैं टू एक्स प्लस जीरो, तो जीरो का है तो उसमें जीरो उसमें ऐड करोगे तो ये हो जाएगा two a plus three i बराबर टू एक्स। तो हम इसको भी ऐसे लिख सकते हैं टू एक्स इक्वल, यानी टू एक्स को लेफ्ट साइड में लिख दीजिए और इस वैल्यू को राइट साइड लिख दीजिए, यानी two a plus three i. अब आप सारी वैल्यू पुट करके इसमें आंसर फाइंड कर सकते हो बहुत आसानी से। तो अगर हम इसको दो से भाग कर दे तो x बराबर कितना होगा, टू ए बाई टू हो जाएगा और प्लस थ्री आई और बाई टू, ये टू से टू कैंसिल हो जाएगा, तो x बराबर लिख सकते हैं a plus three by two i हो जाएगा। अब a की वैल्यू पुट कर दीजिए, जो इसमें लिखा गया a की वैल्यू वो आप पुट कर दीजिए। अब a की वैल्यू हम पुट कर दे रहे हैं तो कितना है a की वैल्यू वन फोर और थ्री हो जाएगा, टू थ्री वन और फाइव वन और टू है, फिर plus three by two, i की वैल्यू आपको बताया तो one zero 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 one होगा, one zero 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 one, यानी हमेशा डायगोनल, डायगोनल का मतलब ये आपको विकर्ण दिख रहा है उसमें सदैव एक होना चाहिए। हम दोनों को ऐड करना है, अब हमें ऐड करना है तो सबसे पहले ये लिखा हुआ थ्री बाई टू इसको अंदर मल्टीप्लाई कराइए। जब मल्टीप्लाई कराएंगे तो वन फोर थ्री हो जाएगा, two three one five one two, इसको जैसे का तैसे हमने नोट कर दिया। और अब देखो थ्री बाई टू है, अंदर जितने जीरो है जीरो से मल्टीप्लाई करने पे जीरो आएगा, लेकिन वन से मल्टीप्लाई करने पे उतनी ही आ जाएगा। तो चलिए वन से मल्टीप्लाई कराते हैं, three by two zero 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 three by two zero और जीरो और ये कितना थ्री बाई टू। तो सेम है, हम ऐड कर देते हैं, जो जिस प्लेस पे उसी प्लेस के साथ इसको ऐड कर देंगे। जब ऐड करेंगे तो देखो वन प्लस कितना हो जाएगा थ्री बाई टू और फोर प्लस जीरो और ये हो जाएगा थ्री प्लस जीरो, यहाँ पर टू है तो टू लिख देंगे और टू प्लस जीरो ये कितना है थ्री और प्लस थ्री बाई टू होगा और वन प्लस जीरो, फिर लास्ट में आएंगे फाइव और यहाँ पर कितना है फाइव प्लस जीरो ये वन और देखो यहाँ पर कितना है जीरो है और two plus three by two.
इनको क्या करिए, टू से वन में मल्टीप्लाई कराएंगे टू हो जाएगा, और दो एक के दो और तीन दो कितना पाँच बटे दो हो जाएगा। चार में जीरो जोड़ोगे तो चार ही आएगा, और ये तीन हो जाएगा, और ये भी दो होगा, और तीन दूनी छः तीन कितना नाइन बाई टू हो जाएगा, और वन में जीरो जोड़ेंगे तो वन ही आएगा, फाइव में जीरो ऐड करेंगे तो फाइव आएगा, वन में जीरो ऐड करें वन आएगा, दो दूनी चार और तीन कितना सात बटे दो हो जाएगा। तो जो हमें x की वैल्यू फाइंड करना था तो ऐसे आसानी से x की वैल्यू हम फाइंड कर सकते हैं। अब इसका स्क्रीनशॉट ले लो, एक सेकंड, पेपर को इसको हम ऊपर कर देते हैं थोड़ा, ये भी ले लिए होंगे। तो बस ऐड करने का कोई भी matrix आपको ऐड करने को मिलता है और सब्ट्रैक्ट, सब्ट्रैक्ट करने को मिलता है, चाहे जैसा क्वेश्चन आपने मैक्सिमम क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया, इससे बाहर आपको कोई क्वेश्चन नहीं मिल सकता इतने टाइप से। तो बस आप एक इसी क्वेश्चन का प्रैक्टिस कर लीजिए और अपना पेपर देने जाएंगे तो ऐसे ही क्वेश्चन मिलेंगे, इससे डिफरेंट नहीं मिले। हो सकता है इसी में से क्वेश्चन मिला, मिल गया, अगर नहीं मिला तो इससे आपको डिफरेंट क्वेश्चन ऐड और सब्ट्रैक्ट करने में नहीं मिलेंगे। तो बस आप ऐसे मेरे साथ जुड़े रहिए, अच्छे से पढ़ते रहिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक से सब्सक्राइब करिए, वीडियो देख लें। Thank you so much.